सफाई करने के बाद ही घर भी अच्छा लगता है। जैसे हम लोगों का घर है वैसे शहर भी है। तो मैं नगर हमारे नगर पालिका से यही कहना चाहूँगी कि हम लोगों का जो है समय समय पे कम से कम नहीं फिर भी साल में तीन से चार बार भी महिलाओं का हॉस्पिटल में जांच होना चाहिए। कांच वगैरह कई बार हम लोगों को लग भी जाता है। डोर टू डोर कचरा कलेक्शन के अलावा हम लोगों का काम है ये एनएच रोड की सफाई। जी।
इस पे जैसा आपने बताया कि पद हैं, तो आप किस पद पे कार्यरत हैं?
ये सफाई दीदी के पद पे।
सफाई दीदी के एक जैसे आपने बोला छः नंबर, एक से छः नंबर वार्ड तक आप सफाई कर का काम कर रहे हैं डोर टू डोर।
जी।
तो आपके टीम में कितने लोग हैं और क्या-क्या पद पे लोग हैं?
यहाँ ज़्यादातर महिलाएं तो ये सफाई दीदी के पद पे ही हैं और मैं हूँ अपने सेंटर की अध्यक्ष हूँ।
अच्छा, आप अध्यक्ष हैं।
जी।
तो आपका क्या रोल होता है?
ये रोल कुछ नहीं है, बस ये है जैसे ऑनलाइन एंट्री वगैरह हो गया और सेंटर के जो लिखने पढ़ने वाला काम, अटेंडेंस वगैरह भरना, ये सब काम प्रभारी के अनुपस्थिति में।
अच्छा, आप देख रेख करते हैं।
जी।
आप कितनी टीम, मतलब आपके टीम में कितने लोग हैं?
सोलह महिलाएं हैं और दो हेल्पर है जेंट्स।
अच्छा, तो सो, सारी सोलह महिलाएं एक साथ जाती हैं या फिर आप अलग-अलग वार्ड पे जाते हैं?
जी। अलग अलग वार्डों में, जैसे छोटे वार्ड हैं तो दो महिलाएं जाती हैं, बड़े वार्ड हैं तो तीन, ऐसा करके बटे हुए हैं।
अच्छा, तो जब सबसे ज़्यादा नंबर्स कितना होता है, जैसे कोई वार्ड बड़ा है तो वहाँ पे एक साथ कितनी महिलाएं जाती हैं?
तीन ही जाती हैं।
तीन महिलाएं, उससे ज़्यादा नहीं?
नहीं।
अच्छा, और जो आप काम कर रहे हैं उसके लिए नगर पालिका की तरफ से आपको कुछ सहायता मिलती है?
हाँ, मिलती है, पर वही प्रॉब्लम है कि ग्लव्स वगैरह समय पे नहीं मिलता है। साल में एक बार या दो बार मिलता है, इसके बाद नहीं मिलता है। ग्लव्स जो है डेली का कार्य करना है तो ख़राब हो जाता है। उसके लिए मैं नगर पालिका से बोलना चाहूँगी कि ग्लव्स हम लोग को समय समय पर दिया जाए।
समय अच्छा, और जैसे आपको ग्लव्स नहीं मिलता उस समय से, जैसा आपने बोला, उसके साथ और क्या परेशानी आपको होती है? क्योंकि कचरा जब आप उठाते हैं तो एक गंदगी जब आप साफ़ कर रहे हैं सारी अलग-अलग प्रकार के जो कचड़े होते हैं, तो जब आप उनका जब वर्गीकृत करती हैं, जब उन्हें आप छाँटते हैं, तब आपको क्या परेशानियां होती हैं?
ये
क्योंकि ग्लव्स ना मिलना, जैसे आपने बोला है, बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि किसी कचड़े में कांच हो सकता है या किसी भी प्रकार की चीज़ें हो सकती हैं।
हाँ,
तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगी नगर पालिका को या फिर शासन को?
ये जो है कई कांच वगैरह कई बार हम लोगों को लग भी जाता है हाथ पे, पैर पे। जैसे बोरी पे हम लोग कचरा लेके आते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि वार्ड के जो अ, घर वाले हैं, वो हम लोगों को नहीं बताते हैं कि इसमें काँच भी है। जैसे अ, कई लोग छँटाई करके नहीं लाते हैं, सेंटर में आकर के छँटाई करते हैं। तो वो बोरी में ऐसे ही डाल देते हैं, कभी पैर पे लग जाता है, कभी हाथ पे लग जाता है। तो मैं नगर हमारे नगर पालिका से यही कहना चाहूँगी कि हम लोगों का जो है समय-समय पे कम से कम नहीं फिर भी साल में अ, 3 से 4 बार भी महिलाओं का हॉस्पिटल में जाँच होना चाहिए।
अच्छा, अस्पताल में आपका मतलब कि जाँच अ, स्वास्थ्य को लेकर होना चाहिए, क्योंकि आप अलग-अलग प्रकार के तो इससे आपकी स्वास्थ्य समस्याएँ भी हो सकती हैं, इसलिए।
जी। हुँ।
और इसी के साथ जैसे आप नगर पालिका से आप कुछ कह ही रही हैं, तो और भी ऐसी क्या समस्याएँ हैं जो आपको लगता है कि अगर आप लोगों के सामने एड्रेस करेंगी, जो आपके अधिकारी हैं, तो वो चीज़ें सरल हो सकती है आपके लिए?
मैं अपने अधिकारियों से तो सबसे पहले ये बोलना चाहूँगी कि जो हमारे वार्डों में दिक्कत चल रहा है, वार्डों में लोग हम लोग से अ, कचरा देने के लिए, नहीं देने के लिए बहस करते हैं, पैसे के लिए बहस करते हैं, तो इसके लिए जो है अनाउंस करवाना चाहिए।
या पैसे के लिए बहस करते हैं।
जिससे कि लो अ, अनाउंस करने पर लोग सुनते, समझते और अगर उसके बावजूद नहीं समझते हैं, तो जो है नोटिस का प्रावधान जो है वो दिया जाए।
जारी करें। अच्छा, जैसे कि मान लीजिए आप मुझसे कचरा लेने आए, मैंने आपको कचरा नहीं दिया, तो आप मेरे जैसे इंसान को आप क्या बोलना चाहेंगे? इस वीडियो के ज़रिए आप बोल सकते हैं उन्हें। कि आप मतलब मुझे क्या बोलकर समझाना चाहेंगे कि क- कल से मैं कचरा आपको स्वयं देना देना चालू कर दूँ?
मैं उनसे बस इतना ही कहना चाहूँगी, क्योंकि देखिए पहले हम लोगों के शहर की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब था और जब से हम लोग अभी काम में लगे हैं, तब से वार्ड वासियों अ, वार्ड वासी लोग भी कई लोग बोलते हैं, पहले बहुत ज़्यादा ख़राब था, बहुत ज़्यादा गंदगी फैला रहता था और अभी जो है काफ़ी हद तक सफाई भी हो गया है। डेली का है झाड़ू लगा रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, तो काफ़ी हद तक साफ़ हो गया है। फिर भी कुछ लोग हैं जो बाहर कचरा डाल देते हैं, बस उनसे मैं यही कहना चाहूँगी कि आगे जाकर के हम लोगों को कचरा जब देंगे, तभी तो हम लोग का शहर भी साफ़ होगा।
अच्छा, तो जैसे शहर को साफ़ देखकर या फिर किसी रोड को साफ़ देखकर आपको गर्वान्वित अ, गर्व महसूस होता है कि मैं इस काम के मतलब इस काम में मेरी भागीदारी है, तो आपको कैसा महसूस होता है, गर्व महसूस होता है या फिर?
बहुत अच्छा लगता है भैया, अपना अ, जैसे हम लोग का घर ही है, घर में ही कचरा फैला रहेगा तो हम लोग को बहुत ख़राब लगता है ना। सफाई करने के बाद ही घर भी अच्छा लगता है, जैसे हम लोगों का घर है वैसे ही शहर भी है।
इसके लिए आपको कुछ ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे जब आपने स्टार्ट किया ये काम, तब आपको कुछ ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई गई कराई गई होगी?
हाँ, स्व अ, स्व-सहायता समूह की मैम लोग जो हैं, वो हम लोगों को ट्रेनिंग दिए थे जब हम लोग मीटिंग में गए थे, किस प्रकार से कचरा अलग करना है, उसको लेकर के।
अच्छा, कचरा अलग करने की ट्रेनिंग दी गई थी। तब आप लोगों को बताया गया था कि आपको ग्लव्स मिलेगा या नहीं मिलेगा?
बताया गया था मिलेगा।
पर आपको मिला नहीं।
अच्छा, मतलब पिछ पिछले कितने महीनों से या फिर कितने सालों से आपको आखिरी बार ग्लव्स मिला होगा?
हम लोगों को ग्लव्स अभी लगभग चार महीने पहले मिला था।
अच्छा, और एक ग्लव्स कितना दिन तक यूज़ होता है?
ग्लव्स भी अलग-अलग प्रकार का आता है, जैसे कि रबर वाला रहता है, रबर वाला बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है और एक आता है कपड़े वाला, वो कुछ टाइम टिकता है।
फिर भी कितने टाइम तक टिकता है?
दो से तीन महीने।
अच्छा, तो आपको पिछले 4 महीने मत, मतलब लास्ट 4 महीने पहले आपको ग्लव्स मिला हुआ था।
जी।
अच्छा, इस ग्लव्स के अलावा और क्या किट होती है इन सब सारी चीज़ों के लिए?
ग्लव्स के अलावा सरकार की तरफ से जो है मेन तो ये जूता हो गया, जूता, ग्लव्स, मास्क और हम लोग का ड्रेस, साड़ी।
तो ये सारी चीज़ें आपको उपलब्ध कराया गया है?
जी।
तो आपके पास जूता उपलब्ध कराया गया आपको?
जी हाँ।
अच्छा, तो ये आपके मतलब आप इसे डेली यूज़ करते हैं जब जाते हैं तो?
जी।
जब इस स्वच्छता अभियान की पहल की गई थी तो लोगों को घरों घरों पे जा जाकर दो डब्बे बांटे गए थे, सूखा कचरा और गीला कचरा। शायद मैं जहाँ तक मुझे ध्यान है, एक नीला रंग और एक हरा रंग था शायद।
जी हाँ।
हाँ, तो अब वो डब्बे अब लोगों को मतलब बांट दिया जाता है या फिर नहीं दिया जाता? और फिर जैसा आपने बोला कि लोग एक ही में कचरा ला कर दे देते हैं, तो लोग उस डब्बे का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं अभी?
डब्बा जो है वो ये काम शुरू हुआ उस समय, काम शुरू होने से पहले दिया गया था।
अच्छा।
सरकार के द्वारा एक ही बार आदत लगाने के लिए डब्बा दिया गया था। इसके बाद में डब्बा ख़राब हो गया। क्या है, लोग ये कहते हैं कि हम लोग कचरा किस चीज़ में रखें, डब्बा हम लोगों को ला करके दोगे तब ना। तो मैं उनसे ये कहना चाहूँगी, सौ पचास रुपए के डब्बे आते हैं, वो ले करके आ जाएं और उसमें कचरा हम लोगों को दें।
और आप समाज को, अपने घर को और समाज को साफ रखने में मतलब अपना एक योगदान दें।
जी।
अच्छा, तो जैसे और भी जो आपके साथ जो कार्यरत हैं 18 लोग, और इसके साथ साथ मनेंद्रगढ़ में कितने और अलग अलग सेंटर बने हुए हैं?
यहाँ अपने मनेंद्रगढ़ में तीन सेंटर हैं। एक वार्ड नंबर पंद्रह में है, एक वार्ड नंबर चार में और एक वार्ड नंबर बीस में है।
बीस में। अच्छा, तो पूरे मनेंद्रगढ़ के शहर का कचरा इन तीन सेंटर पे जाता है।
जी।
अच्छा, और जैसे जो आप काम कर रहे हैं तो वो आपका ये शिफ्ट चेंज किया जाता है, जो काम करने का जो वार्ड है वो चेंज किया जाता है या फिर एक ही वार्ड पे आप निरंतर काम करते रहते हैं?
नहीं, ये क्या है, समय समय पे चेंज किया जाता है, ताकि कई बार जैसे कोई एक महिला, दो महिला छुट्टी में गई हैं, बड़े वार्ड हैं तो किसी न किसी को इधर-उधर जाना पड़ता है, इसलिए हम लोगों का क्या है समय-समय पर जैसे छः महीने या साल भर में अलग-अलग वार्डों में चेंज किया जाता है ताकि हम लोगों को सभी वार्डों की जानकारी रहे।
अच्छा, और जैसे कि सिर्फ़ कच डोर टू डोर कचरा कलेक्ट करने के अलावा नगर पालिका के द्वारा आप लोगों को कुछ और काम कराया जाता है या फिर सिर्फ़ आपका यही काम है?
डोर टू डोर कचरा कलेक्शन के अलावा हम लोगों का काम है ये एनएच रोड की सफाई।
और इसके अलावा कुछ और भी काम आपसे कराया जाता है, सिर्फ़ आप दो काम करते हैं?
इसके अलावा ये मार्केट का जो कचरा उठता है वो छँटाई वाला काम।
अच्छा, वो कराया जाता है आप लोगों से।
जी।